जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सभी? होप करता हूं कि आप सभी ठीक होंगे, सेफ होंगे व सुरक्षित होंगे। आज की इस वीडियो में हम सभी बात करने वाले हैं कि भारत में अपना खुद का पहला इलेक्ट्रोलिसिस प्लांट जो है वो लग चुका है। तो इलेक्ट्रोलिसिस प्लांट आखिर होता क्या है? मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि भारत अब चुंबक के प्रयोग से पानी से hydrogen बनाने लगेगा। मतलब अल्टीमेटली इसका मतलब है कि पानी से hydrogen बनेगा, hydrogen से बिजली बनती है। अब ये बात एक क्लियर है कि hydrogen से जो बिजली बनती है, यह इन्वेंशन जो है India में ऑलरेडी मतलब पहले से लगभग सभी देशों के पास था कि अगर आप कहीं से hydrogen पा जाएं तो उससे आप बिजली बना सकते हैं, बिजली मतलब इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर सकते हैं। क्लियर है? लेकिन hydrogen जो है वो नेचर में यानी कि प्रकृति में, एनवायरमेंट में 0.1% पाया जाता है। मतलब प्रकृति से hydrogen पाना संभव नहीं है, पॉसिबल नहीं है। दूसरा विकल्प, hydrogen मिलता है कार्बनिक पदार्थों में, तो अगर हम वहां से hydrogen निकाल लेंगे यानी कि अलग कर लेंगे तो क्या होगा? तो वहां पे कार्बन बचा रह जाएगा जो कि एनवायरमेंट को पॉल्यूटेड करेगा। ठीक है। तीसरी जगह hydrogen मिलता है पानी में, क्योंकि हम सभी जानते हैं पानी जो है द्विअणुक जो है परमाणु है, द्विअणुक तत्व है, द्विअणुक यौगिक है जिसमें एक hydrogen व दूसरा ऑक्सीजन पाया जाता है। तो अगर यहां से हम hydrogen निकालते हैं तो दूसरा हमारा अल्टीमेटली ऑक्सीजन ही बचेगा। यहाँ पे पॉल्यूशन का कोई खतरा नहीं था। लेकिन पानी से hydrogen बनाया कैसे जाए, इसके लिए एक तरीका अभी तक ऑलरेडी था। अगर आप लोगों ने मेरी पीछे वाली वीडियो देखी है कि पानी अब बनेगा hydrogen fuel, तो उसमें मैंने ये सारी डिटेलिंग कर रखी है। लेकिन एक बार फिर आप लोगों के लिए जानकारी के लिए मैं बता दूं कि क्या था, कहां था मैं, कि हाँ, पानी से hydrogen बनाने का एक तरीका ऑलरेडी था कि उसमें दो इलेक्ट्रोड यानी कि इलेक्ट्रिसिटी के दो इलेक्ट्रोड यानी कि जो दो तार होते हैं, एक कोई यौगिक, कोई किसी भी एलिमेंट्स यानी कि कोई भी धातु हो, उसकी क्षण पानी में डुबा दें और फिर उसमें करंट फ्लो करवा दें तो hydrogen अलग हो जाता था। लेकिन वहां पे एक समस्या आती थी कि जितनी इलेक्ट्रिसिटी हम उस मतलब पानी से hydrogen को अलग करने में वहां पर जितनी इलेक्ट्रिसिटी लगती थी, उससे कम इलेक्ट्रिसिटी हमें hydrogen को बनाने के बाद hydrogen से मिल पाती थी। मतलब समझ रहे हैं कि hydrogen हम बनाते किस लिए हैं? बिजली बनाने के लिए यानी कि इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए। और जब हम बिजली ही इस्तेमाल यानी कि इलेक्ट्रिसिटी ही इस्तेमाल करके पानी से hydrogen अलग करेंगे, तब उससे कम इलेक्ट्रिसिटी हमें उस hydrogen से मिल पाती थी जितना कि हमने खर्च किया।
अभी जल्द ही शायद आईआईटी रुड़की, आईआईटी खड़गपुर के छात्रों ने, उसमें एक गुरुजन ने मिलकर एक आविष्कार किया था। उनका इन्वेंशन क्या था कि वे चुंबक के प्रयोग से पानी और यानी कि hydrogen और ऑक्सीजन को अलग कर ले रहे थे। मतलब एक बार एक चुंबक का सेटअप बना दिया गया, उसके बारे में डिटेलिंग तो उन्होंने नहीं दी, डिटेलिंग कोई भी साइंटिस्ट नहीं देता है, अन्यथा उनका प्रोडक्ट नहीं बिके, जो भी उन्होंने इन्वेंशन किया है वो बिके ना। तो दो चुंबक लगा लिया जाता था, उसके बाद में पानी से hydrogen अल्टीमेटली आराम से अलग हो जाता था। तो यह बात कहां से रिलेट हो रही है आप लोग समझिए। पानी डाला, hydrogen अलग हुआ चुंबक के प्रयोग से, जो कभी खत्म नहीं होगा। उसके बाद hydrogen से बिजली बन जाएगी और बिजली से आप मोटरसाइकिल, कार, बाइक कुछ भी चला सकते हैं। अब तो MI company जो Xiaomi थी जिसकी मोबाइल आ रही थी, वह भी इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाने के लिए अपने आप को कंपनी के रूप में रजिस्टर करवा चुकी है। आज तारीख 1 सितंबर की यह बात है। 1 सितंबर को Xiaomi ने यानी कि MI ने खुद को रजिस्टर करवाया है कि अब वह भी इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाएगी। तो यह बात हुई कि पानी डाला आपने, hydrogen अलग हुआ, hydrogen से इलेक्ट्रिसिटी बनी। तो उस समय शायद आप लोगों ने विश्वास ना किया हो, लेकिन आज की जो यह वीडियो है आईआईटी बेंगलुरु में, कहां पे? बेंगलुरु में पहला इलेक्ट्रोलिसिस प्लांट यानी कि पहली ऐसी फैक्ट्री लग गई है। आज उसका उद्घाटन भी हो गया है प्रधानमंत्री जी के हाथों, जिसमें अब पानी के द्वारा hydrogen को अलग किए जाने का प्रोसेस स्टार्ट हो गया है, जो कि कंटिन्यूअसली चल रहा है। ठीक है, तो क्या हुआ, <coughs> आज कुछ डाटा निकल के आया है कि जब 9.1 टन water को water को इलेक्ट्रोलिसिस किया गया, मतलब इससे hydrogen बनाया गया, तो हमें क्या क्या प्राप्त हुआ ये आप लोग समझ लीजिए। अल्टीमेटली 1.1 टन, 1 टन तो हमें hydrogen यानी कि H2 प्राप्त हुआ, शेष 8 टन हमें ऑक्सीजन प्राप्त हुआ। ऑक्सीजन 8 टन, hydrogen 1.1 टन प्राप्त हुआ। अब बात को समझते चलिएगा यहां से। Hydrogen हमें 1.1 टन प्राप्त हुआ, 8 टन हमें ऑक्सीजन प्राप्त हुआ। अब यहां से आगे समझते हैं, जो ये हमें hydrogen 1.1 टन hydrogen जो हमें प्राप्त हुआ, इससे हम 39.6 मेगावाट बिजली प्रोड्यूस कर सकते हैं, मतलब इलेक्ट्रिसिटी बना सकते हैं इतने hydrogen से। क्लियर है? जिसकी कीमत जो आकी गई है 1497 US dollar, means 1500 dollar हम मान लेते हैं। इतनी कीमत का ये बिजली बनी। अब इसकी हम वैल्यू निकालते हैं अपने इंडियन रुपीज में, तो इसको हम 75 से मल्टीप्लाई करते हैं। 75 मल्टीप्लाई बाय 15, 15 बजे 72, 5 7, 15 7 105, और 7 1 1 12, और इसके आगे जो है 2 0 लगा था, 2 0 इकाई दहाई सैकड़ा हजार 10,000 लाख, 1,12,000 रुपए की बिजली जो है 9 टन water से हमें मिली। क्लियर है? पहली बात को अल्टीमेटली समझते चलेगा। 9 टन पानी से 1,12,000 रुपए की इलेक्ट्रिसिटी हमें मिलती है। उसके साथ में हमें ये 8 टन ऑक्सीजन O2 जो है फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाता है। ऑक्सीजन की कीमत क्या है ये आप लोग इस कोविड पीरियड में अच्छे से जान गए होंगे कि एक सिलेंडर ऑक्सीजन की कीमत शायद 3000 रुपए है, जिसमें 15 से 16 लीटर ऑक्सीजन होता है। 15 से 16 लीटर ऑक्सीजन, लिक्विड ऑक्सीजन। तो ये जो हमें प्राप्त हुआ है ये लिक्विड ऑक्सीजन ही प्राप्त हुआ है। अब बात को यहां पे आप समझिए, यहां पे जो हमें ऑक्सीजन प्राप्त हुआ है ये हमें लिक्विड ऑक्सीजन ही प्राप्त हुआ है, जिसको हम सीधा 15 से 16 लीटर ऑक्सीजन टैंक में भर भर के इसको आराम से 3000 रुपए से 2700 से 3000 रुपए पर टैंक हम आराम से सेल कर सकते हैं। ये जो ऑक्सीजन के अभी तक इतने प्लांट स्थापित किए गए ना देशों में कि हम ऑक्सीजन के इतने प्लांट लगा रहे हैं जो अब एनवायरमेंट से ऑक्सीजन को सक करेंगे, फ्रेश करेंगे, उसको बनाएंगे, तुरंत सिलेंडर में भरेंगे, यूज किया जाएगा, वो सब मामला यहां पर आज खत्म हो रहा है। अब हम समझते हैं कि 9.1 टन water की कीमत क्या होगी। हम समझते हैं 1 टन में 10 कुंटल, यानी कि ये टोटल हमारा 91 कुंटल पानी हुआ। 91 कुंटल मतलब 9100 लीटर, एक कुंटल में 100 लीटर मतलब 9100 लीटर पानी टोटल हमारा हुआ अल्टीमेटली, है ना। अगर हम इसको रिफाइनरी करते हैं, पहले इसको फिल्टर किया जाता है, उसके बाद में इसको ठंडा किया जाता है, फिर इसके पैकेजिंग की जाती है बॉटल वगैरह में, फिर जाके इसको 20 रुपए पर लीटर बेचा जाता है। 20 रुपए पर लीटर बेचा जाता है। आप सभी जानते हैं कि 1 लीटर पानी की कीमत 20 रुपए ही है। तो अगर हम इसको 20 से मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं अपना, तो 91 दूना 182 और 3 0 1 2 3 इकाई ढाई सैकड़ा हजार 10,000 लाख, मतलब 1,82,000 रुपए का ये टोटल पानी तब बनता है कब, जब इसका फिल्ट्रेशन, इसकी पैकेजिंग, बोतल वगैरह का खर्चा अलग से इसमें लगाया जाता है। मतलब अगर वो हम 32,000 मान लें टोटल पैकेज का खर्चा फिल्टर करने का, तो 1.5 लाख रुपए का ये टोटल पानी हमारा था। 1.5 लाख रुपए का पानी था, 9 टन पानी, है ना, जिससे हमें 1,12,000 रुपए की तो बिजली मिल गई, 1,12,000 रुपए की तो बिजली मिल गई। उसके अलावा 8 टन ऑक्सीजन, 8 टन ऑक्सीजन मतलब हुआ कि 80 कुंटल, 80 कुंटल का मतलब ये अगर आप अल्टीमेटली यहां पर निकालें तो 8000 लीटर। अब इसको हम इसे 15 से डिवाइड किए दे रहे हैं, 15 से, 15 चौका 60, 15 पचे 75, 15 पचे 72, 5 50 15 3 45, 5 50 15 3 45, 533 सिलेंडर, मतलब जो ये एक सिलेंडर 2700 का जो मिल रहा था, 2700 से 3000 का, ऐसे 533 सिलेंडर ऑक्सीजन तैयार के तैयार हो जाएंगे। हम इसकी 2700 नहीं 2500 कीमत मात्र मान लेते हैं। तो 25 से अगर आप इसको गुणा करेंगे, 25 25 75, मतलब लगभग 7.5 लाख रुपए का, लगभग 7.5 लाख रुपए का ऑक्सीजन यहाँ पे बनके आपका तैयार हो जाएगा। मतलब अगर टोटल इवेलुएट करें तो ये 1.5 लाख, ये लगभग 7.5 लाख, ये ज्यादा ही मिलेगा, इससे कम नहीं मिलेगा। मतलब ये लगभग आपका 9 लाख, यहां से कितना मिलता था 1.5 लाख, यहां से कितना मिलेगा 9 लाख। तो अब आप लोग सोच सकते हैं कि ये 9 टन पानी अभी तक 1.5 लाख में बिकता था, अब 9 लाख में बिकेगा। मतलब अगर आप लोग सोचे कि हमें इस पानी बेचने में ज्यादा फायदा था, यहाँ पे नुकसान हुआ अगर खाली आप बिजली की कीमत देखें तो, इसलिए मैंने ये सारे डाटा आप लोगों के सामने रखे हैं। तो अल्टीमेटली अब आप लोग समझ गए हैं कि कितने पानी से कितनी बिजली बनेगी जिसकी कीमत क्या होगी, कितना ऑक्सीजन बनेगा जिसकी कीमत क्या होगी। तो ये सारे आंकड़े जो कुछ भी थे मैंने आप लोगों को समझाया है। होप करता हूं कि आप लोग आसानी से और बेहतरीन ढंग से इन सारी बातों को समझ गए होंगे। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद।